हेलो फ्रेंद्स वेल्कुप टुमाई यूटूब चैनल दोस्तों आज हम आपको बताने जाड़े हैं अस्व गंधा बीने के जबर्दस्त फायदे और नुकसान के बाड़े में आज हम आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो काफ इंट्रस कैसी कई जड़ी गूटिया पाई जाती हैं जिसके नियमे दिस्तमाल से हम कई घातक बीमारियों से बचे रह सकते हैं हाला कि आयरवेद में अस्वगंधा के कई गुन बताये गया है तो आईए जानते हैं आस्वगंधा के कौन-कौन से गुन है अस्वगंधा में एंटी आ आपका आपको बता दें इसे आप घी या दूद के साथ मिलाकर सेवन करते हैं तो आपका वजन भढ़ सकता है आईए अब आपको बताते हैं अस्वगंधा पीने के फाइदे क्या क्या है कैंसर जैसी खतरनाक बिमारी में बहुत असरदार है शुगंधा का इस्तमाल कई रि खत्म करने और कीमो थेरपी से होने वाले साइड इफेक्ट से भी बचाने का काम करता है इतना ही नहीं अस्वगंधा में मौजूद ऑक्सीडेंट आपकी इमिन सिस्टम को मजबूत को बनाने का काम करता है जो आपको सर्दे जो काम जैसे बिमारियों से लड़ने के सकती प कुमतादे अस्वगंधा मानसिक तनाव जैसे कंभी समझ्याओं को भी ठीक करने में काफी मदद करता है एक रिपूर्ट के अनुसार तनाव को 70% सदी तक अस्वगंधा के इस्तमाल से कम किया जा सकता है दरसल आपके सरीर और मानसिक संतुलन को ठीक रखने में काफी है पानी साहद या फिर घी में मिला कर अस्वगंधा चून का से Oreo किया जा सकता है इसके अलावा आप अस्वगंधा कैपसल अस्वगंधा चाहिए अस्वगंधा Rs. भी मार्केट से या ओनलाइन आप जैसे भी कमपर्टेवल है आप ले सकते हैं आईए अब आपको बताते हैं इसका सेवन आपको कब करना चाहिए रात में सोने से पहले दूत के साथ इसका सेवन काफी फाइदे मंद होता है इसके इसे खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है कई लोग खाले पीट भी इसका सेवन करते हैं लेकिन कुछ लोगों को खाले पीट अस्टूगंधा नुकसान करता है इसलिए इसके सेवन करने का सबसे अच्छा तरीका है कि किसी आयर्वेधिक डॉक्टर या नैचुरोफैथी एक्सपॉर्ट से सलाह लेकर है इसका सेवन करें आईए अब आपको बिताते हैं अस्टुगंधा पीने के नुकसान क्या क्या है को बता दें ब्लड ट्रेसर से गस्ट लोगों को अस्टुगंधा डॉक्टर की परमर्श सही लेना चाहिए साथ ही जिनका बीपी लू होता है उन्हें अस्टुगंधा का सेवन नहीं करना चाहिए इसके लिए इस्तमाल से पहले आप डॉक्टर की सला ले और उसके बाद ही इसका सिवन करें इतना ही नहीं अस्टुगंधा का इस्तमाल नेंद के लिए अच्छा है लेकिन इसका बहुत दिनों तक इस्तमाल आपको नुकसान भी पहुँचा सकता है इसलिए अस्टुगंधा का सही डोज ना लेने से आपको काफी साड़े समझ जाए हो सकती है जैसे कि उल्टी और जी मचलाने जैसे समझ जाए इसलिए अस्टुगंधा का ज़्यादा परियोग करने से पचे इतना ही नहीं अस्वगंधा के ज्यादा इस्तमाल से आपको बुखार ठकान दर्द और सरदर्द की सिकायत भी हो सकती है तो आप एक पर डॉक्टर से सलाल लेकर ही अस्वगंधा को अपने डाइट में सामिल करें तो दोस्तों आज आपने जाना अस्वगंधा पीने की जबर्दस्त फायते नुकसान और अस्वगंधा कब पीना चाहिए और कैसे पीना चाहिए आज सहें आपको आमारा वीडियो जोरू पसंद आया होगा अपना फीडबैक हमें कमेंट बॉक्स में दें मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए भाए टेक केर थेंक्स पूर वाचिंग बाबाई